Hello students, welcome to my channel dynamic math. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं circles का पूरा बेसिक कंसेप्ट, यानी कि जो जो बच्चे circles अभी तक नहीं पढ़े हैं वो पूरा वीडियो को देखिएगा। इस पूरा वीडियो को खत्म होते ही circles का जो बेसिक कंसेप्ट है, जैसे कि आपको एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस टाइप का क्वेश्चन जो है वो पिछले साल पूछा गया है, प्रीवियस ईयर में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक, वो सारे क्वेश्चन का जो कंसेप्ट होता है, पूरा जो बेसिक कंसेप्ट जो कि आपको याद रखना बहुत जरूरी है। और बहुत सारे बच्चे जो circles पढ़ चुके हैं फिर भी उनसे circles का जो क्वेश्चन है वो नहीं बन रहा है। तो ये पूरा वीडियो को आप देखिएगा, पूरा वीडियो को देखने के बाद में आपको circles में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको class 10 का maths का पूरा फुल कंप्लीट क्वालिटी कंटेंट आपको maths का प्रोवाइड कराया जाता है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज circles को। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे circles होता क्या है। कुछ थ्योरम है जो आपको याद रखना है circles के लिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है जो आपको याद रखना ही रखना है। अगर आप इसको याद नहीं रखते हो तो आपसे circles बिल्कुल नहीं बनेगा। इसलिए जो मैं बता रहा हूँ उतना सर, उतना थ्योरम्स को अगर आपने याद कर लिया और जो जो मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूँ इसको अगर आपने समझ लिया अच्छे से तो circle आपको बिल्कुल बच्चे की तरह लगेगा। बिल्कुल सिंपल circle जो है वो टफ चैप्टर नहीं है। बस आप पूरा वीडियो को देखिएगा, इस वीडियो को देखने के बाद में आपको खुद समझ में आ जाएगा कि circles कितना ईजी है। तो देखिए ये हमारा एक circles है, ये एक circle है। एक circle में हमेशा एक सेंटर होता है, ये चीज़ आपको याद रखना है। इसका नाम हम लोग ओ दे देते हैं, ओके। अब देखिए एक circle में हमेशा एक रेडियस होता है, इसका नाम हम लोग ओ ए दे देते हैं। तो ओ ए हमारा क्या है, एक रेडियस है। ओ ए क्या है, एक रेडियस है। अब हम लोग इधर से एक खींच देते हैं एक ओ बी, तो ओ बी क्या है हमारा, रेडियस है। ओ ए क्या है, रेडियस है। बट ए बी क्या है, ए बी, ए बी जो है वो हमारा डायामीटर है। ए बी जो है ए से लेकर के बी तक, ये पूरा ए बी जो है ना वो क्या है हमारा एक डायमीटर है। अब देखिए यहाँ पर डायमीटर जो होता है वो हमेशा डबल होता है किसका, रेडियस का। अगर आपका रेडियस 10 सेंटीमीटर है तो डायमीटर जो होगा, ये जो आपका डायमीटर होगा वो हमेशा 20 सेंटीमीटर होगा, मतलब डबल होगा। रेडियस से हमेशा डबल होता है डायमीटर। अगर आपका डायमीटर 10 सेंटीमीटर है तो रेडियस हमेशा हाफ होगा, यानी कि 10 अपॉन में 2, ये कट के हमेशा हाफ हो जाएगा। तो रेडियस जो होता है आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये हमारा रेडियस है। ओ ए क्या है, रेडियस। रेडियस हाफ है किसका, ये पूरे डायमीटर का। ये आपको एक चीज़ याद रखना है, ये बेसिक है। उसके बाद हम लोग देखिए यहाँ पर क्या करते हैं। अगर ये हमारा क्या है, एक circle है। इस circles में कहीं भी अगर circles के एक पॉइंट से टच करते हुए एक लाइन अगर हम लोग ड्रॉ करते हैं, इसका नाम हम लोग ए सॉरी पी क्यू दे देते हैं। क्या देते हैं, पी क्यू। आप कुछ भी दे सकते हो, पी क्यू। तो ये जो हमारा पी क्यू है ना, ये पूरे circles को क्या करते हुए जा रहा है, टच करते हुए जा रहा है। मतलब हिंदी में इसको बोलेंगे स्पर्श करते हुए जा रहा है। जो बच्चे हिंदी वाले हैं वो भी इस वीडियो को देखिएगा, पूरा अच्छे से कंप्लीट समझ में आ जाएगा। तो देखिए ये पी क्यू जो है ना वो हमारा क्या है, एक टेंजेंट है। पी क्यू क्या है, P Q is a tangent.
जो circles को किसी एक पॉइंट पर टच करते हुए अगर क्रॉस, सॉरी, टच करते हुए अगर कहीं से जाता है तो वो हमारा क्या कहलाता है, टेंजेंट। और ये जो हमारा पॉइंट है इसका नाम अगर हम लोग एम दे दें तो हमारा एम जो पॉइंट है, सॉरी, हमारा एम जो पॉइंट है वो कौन सा पॉइंट है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। क्या है हमारा, कॉन्टैक्ट। ये जो हमारा एम जो पॉइंट है वो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है। पी क्यू जो है हमारा एक टेंजेंट है। ए बी जो है ये पूरा ए बी हमारा डायमीटर है, डायमीटर है। और ये जो हमारा ओ ए है वो रेडियस है, ओ बी जो है वो रेडियस है। अगर ये रेडियस हमारा थ्री सेंटीमीटर है तो ये रेडियस भी हमारा क्या होगा, three centimetre, because all radius are equal in a circle. एक circle में जितने भी रेडियस अगर हम लोग खींच दें, इधर इधर इधर, कितना भी हम लोग दस बारह पचास सौ इन्फानाइट, जितना भी रेडियस होगा वो सब इक्वल होगा। तो एक circle में जितना भी रेडियस होता है वो सब हमारा क्या होता है, इक्वल होता है, ये आपको याद रखना है। और रेडियस जो होता है वो डायमीटर से हमेशा हाफ होता है और डायमीटर जो होता है वो हमेशा डबल होता है रेडियस का। ये चीज़ आपको याद रखना है, ये बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट है जो आपको याद रखना है। जब भी आप कोई भी क्वेश्चन को आप सॉल्व करोगे तो ये सब कंसेप्ट आपको यूज करना होगा। ये हो गया आपका। अब देखिए अगर मैं यहाँ पर एक ड्रॉ कर दूँ इस तरह से, इसका नाम मैं अगर दे दूँ सी डी, ये सी डी, तो सी डी हमारा क्या हो गया, सी डी, सी डी हमारा हो गया, ये जो आपको दिख रहा है ये कॉर्ड हो गया, C H O R D, chord. अब देखिए अगर फिर आप बोलेंगे सर ये ए बी हमारा डायमीटर है, सी डी हमारा कॉर्ड कैसे हो गया, ये भी तो वैसा ही है, ये भी वैसा ही है। देखिए रेड, ये जो हमारा डायमीटर है ना वो सेंटर से होते हुए क्रॉस किया है, ओके। तो जो सेंटर से होते हुए क्रॉस करेगा ना, ये देखिए यहाँ पर सेंटर से होते हुए ये क्रॉस किया है, वन इंटू अनदर इंड, यानी दोनों इंड में हमारा क्या है, इस इंड में और इस इंड में हमारा, और ये सेंटर से होते हुए क्रॉस किया है, तो इसको हम लोग डायमीटर बोलेंगे। बट ये जो हमारा सीडी है ना इसको कॉर्ड बोलेंगे। ये जो है सेंटर से होते हुए क्रॉस नहीं करता है, सेंटर से होते हुए ये क्रॉस नहीं करता है। ये चीज़ आपको याद रखना है, कॉर्ड किसको कहेंगे। उसके बाद देखिए ये हमारा नाम दे देते हैं इसको एम एन, क्या नाम देते हैं, एम एन। ये हमारा एम एन क्या है, तो ये एम एन हमारा सीकेंट है। एम एन हमारा क्या है, सीकेंट, एम एन। ये एम एन जो है वो हमारा क्या है, सीकेंट है, ओके। जो किसी भी circles को क्रॉस करते हुए निकल जाए, जो किसी भी circles को क्रॉस करते हुए निकल जाए, इसको हम लोग सीकेंट बोलेंगे। उसके बाद जो टच करते हुए जाएगा इसको हम लोग टेंजेंट बोलेंगे। और जो सेंटर से होते हुए वन इंटू दूसरे एंड में, वन इंटू अनदर एंड, यानी एक एंड पे और दूसरे एंड पे, दो एंड पे मिलेगा, बट सेंटर से होते हुए क्रॉस करेगा वो, तो इसको हम लोग डायमीटर बोलते हैं। और कॉर्ड बोलेंगे, ये सेंटर से होते हुए क्रॉस नहीं करता है। एक circle में से आप जितना चाहो टेंजेंट खींच सकते हो, इधर भी टेंजेंट, इधर भी tangent, infinite number of tangent आप ड्रॉ कर सकते हो। ये चीज़ आपको याद रखना है। जितना भी रेडियस होता है, आप एक खींच लो, दो खींच लो, तीन, चार, पाँच, जितना भी इन्फिनाइट, सभी रेडियस क्या होते हैं, हमेशा इक्वल होते हैं। ये चीज़ आपको याद रखना है, ओके। इतना आपको I hope कि आपको कंसेप्ट समझ में इतना आ गया होगा। अब हम लोग आते हैं थ्योरम पे, कौन कौन सा थ्योरम आपको याद रखना है, ओके। देखिए पहला थ्योरम आपका क्या है, ये हमारा एक circle है। ये क्या है, हमारा एक circle है। circle में हमेशा क्या होता है, एक सेंटर होता है। ये हमारा टेंजेंट है, ये क्या है, एक टेंजेंट है, इसका नाम हम लोग देते हैं ए बी, मान लीजिए ये हमारा टेंजेंट है। और ये हमारा क्या है, इसका नाम ओ है, इसका नाम हम लोग पी दे देते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा क्या है, रेडियस है, ये क्या है हमारा टेंजेंट है। तो रेडियस जो होता है वो हमेशा टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है, यानी ओपी हमारा क्या है, रेडियस है, ए बी हमारा क्या है, टेंजेंट है। तो रेडियस जो होता है वो टेंजेंट पे हमेशा परपेंडिकुलर होता है। ये थ्योरम आपको एनी how याद रखना है, हमेशा आपका यूज होगा जब भी आप circles को बनाओगे। रेडियस जो होता है वो टेंजेंट पे हमेशा क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं radius is always perpendicular to tangents. Radius is always perpendicular to tangents. Radius जो होता है वो हमेशा टेंजेंट पर क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। यानी कि ये रेडियस जो है ना वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर डाल दिया तो ये कितने डिग्री का बनाएगा, 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। इधर भी कितने डिग्री का एंगल बनाएगा, 90 डिग्री एंगल बनाएगा। तो इधर बन गया 90 डिग्री का, इधर बन गया 90 डिग्री का, तो ये पूरे कितने का हो गया, 180 डिग्री का हो गया। इसी को हम लोग बोलते हैं लीनियर पेयर। इधर का एंगल और प्लस इधर का एंगल, दोनों मिलकर हमारा क्या बनाता है, लीनियर पेयर बनाता है, जो कि आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ लिया है। तो ये थ्योरम आपको याद रखना है, ये पहला थ्योरम है, बेसिक थ्योरम है, radius is always be perpendicular on tangents. ये आपका थ्योरम नंबर वन है। चलिए कंसेप्ट नंबर टू को दूसरा कंसेप्ट आपको क्या समझना है, एक हमारा ये circle है, ये एक एक्सटर्नल पॉइंट है, इसका नाम हम लोग पी दे देते हैं। अब हम लोग एक टेंजेंट खींचते हैं एक्सटर्नल पॉइंट से, इस, ये आपका इस पॉइंट का नाम पी ए दे देते हैं। इधर भी एक टेंजेंट हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं, ये इसका नाम हम लोग बी रखते हैं। अब ये जो पी ए है ना वो हमेशा पी बी के इक्वल होता है, ये चीज़ आपको याद रखना है। पी ए जो है वो ऑलवेज इक्वल होगा पी बी के, यानी कोई circle, ये हमारा सेंटर है, circle के किसी एक्सटर्नल पॉइंट से, ये हमारा एक्सटर्नल पॉइंट है, बाहर का पॉइंट है, तो किसी बाह्य बिंदु से, हिंदी में वाले बच्चे समझेंगे इसको हम लोग एक्सटर्नल पॉइंट को बाह्य बिंदु बोलेंगे। तो किसी एक्सटर्नल पॉइंट से circle पर अगर हम लोग दो टेंजेंट को ड्रॉ करते हैं, एक टेंजेंट इधर और एक टेंजेंट इधर, तो ये जो हमारा टेंजेंट होता है वो इस टेंजेंट के हमेशा इक्वल होता है, यानी पी ए जो होगा वो हमेशा पी बी के क्या होगा, इक्वल होगा। ये है आपका थ्योरम नंबर है आपका। जैसे कि हम लोग एक circle बना लेते हैं, ये हमारा एक circle है, ओके, ये जो है आपका सेंटर है, ये हम लोग एक रेडियस बना लिए ओ ए, एक रेडियस बना लिए ओ बी, एक रेडियस बना लिए ओ सी, एक रेडियस बना लिए ओ डी। तो यहाँ पर जितना भी रेडियस होगा, ओ ए जो है वो ओ बी के इक्वल होगा, ओ बी जो है वो ओ सी के इक्वल होगा, ओ सी जो है वो ओ डी के इक्वल होगा, यानी कि ओ ए भी इक्वल होगा ओ बी के, ओ बी भी इक्वल होगा ओ सी के, और ओ सी भी इक्वल होगा ओ डी के। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि जितना भी रेडियस होगा ना वो हमेशा इक्वल होगा। आप जितना चाहो रेडियस बना लो, सबका रेडियस सेम होगा। अगर ये हमारा फोर सेंटीमीटर का है तो ये भी फोर सेंटीमीटर होगा, ये भी फोर सेंटीमीटर और ये भी क्या होगा, फोर सेंटीमीटर होगा। रेडियस हमेशा इक्वल होता है, ये चीज़ आपको याद रखना है। चलिए अगला कंसेप्ट को समझ। देखिए अगला कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपको समझना है। ये हमारा एक circle है, ये हमारा क्या है, एक circle है, ये हमारा सेंटर है जिसको हम लोग ओ बोलेंगे, ये हमारा एक्सटर्नल पॉइंट है जिसको हम लोग पी नाम दे दिए हम। अब यहाँ से एक हम लोग टेंजेंट बना दिए पी ए, इधर से एक टेंजेंट हम लोग ड्रॉ करते हैं पी बी, और ये हमारा एक रेडियस है ओ ए, ये हमारा क्या है, एक रेडियस है, ये हमारा क्या है, एक रेडियस है ओ बी। अब यहाँ से हम लोग इस तरह से इसको एक ड्रॉ कर लेते हैं, ओ पी को मिला दिया। इस एंगल का नाम वन देते हैं, इस एंगल का नाम टू दे देते हैं। रेडियस है ये, रेडियस टेंजेंट पे हमेशा क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। ओ बी क्या है हमारा, रेडियस है, और ये पी बी क्या है हमारा, एक टेंजेंट है। तो रेडियस भी टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है। तो जब ओ ई जो है वो इस पर परपेंडिकुलर होगा तो ये तो 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। ओ बी जब रेडियस है और ये परपेंडि-, सॉरी, ओ बी जो है इस टेंजेंट पे जब परपेंडिकुलर है तो ये भी तो 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। देखिए ये भी 90 डिग्री का है और ये भी 90, यानी कि ये जो है वो 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, यानी ये जो एंगल होगा ना वो इस एंगल के हमेशा इक्वल होगा, आपको याद रखना है। यानी ओ ए पी जो होगा, एंगल ओ ए पी वो हमेशा इक्वल होगा ओ बी पी के, ओ बी पी के, यानी ये एंगल जो होता है वो इस एंगल के हमेशा इक्वल होता है, ये आपको याद रखना है। और ये जो एंगल है ना वन, वो एंगल टू के हमेशा इक्वल होगा, एंगल वन जो है वो एंगल टू के इक्वल होगा। यानी एक्सटर्नल पॉइंट से जब भी हम लोग दो टेंजेंट को ड्रॉ करेंगे और यहाँ से एक ड्रॉ करते हैं लाइन सेगमेंट, तो ये एंगल और ये एंगल हमेशा इक्वल होता है, बहुत हर 90 डिग्री, और ये एंगल भी हमेशा इस एंगल के क्या होगा, इक्वल होगा। आपको ये चीज़ याद रखना है, जो कि आपको जब क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे तो ये कंसेप्ट आपको यूज करना होगा। अगला कंसेप्ट को हम लोग देखें, अगला कंसेप्ट को हम लोग समझते हैं। अगला कंसेप्ट क्या है, कंसेंट्रिक circles. अब कंसेंट्रिक circles क्या होता है, देखिए हमारा ये एक circle है और एक circle ये है, और दोनों का सेंटर जो है वो सेम है। ये बड़ा वाला circle और ये छोटा वाला circle, दोनों circle का जो सेंटर है वो एक ही है। इसी circles को हम लोग कंसेंट्रिक circles बोलते हैं। अब ये जो हमारा बड़ा वाला circle है ना, इस बड़े वाले circle में हम लोग एक कॉर्ड बना लेते हैं। ये हमारा एक कॉर्ड हो गया, इसका नाम हम लोग ए बी दे देते हैं। तो बड़े circle के लिए जैसे देखिए यहाँ पर ये हमारा एक circle है, इसको तो कॉर्ड बोलते हैं, आपको पता है, अभी मैंने आपको बताया। इसको क्या बोलेंगे हम लोग, कॉर्ड। ये ए बी हमारा क्या है, एक कॉर्ड है। क्या है, कॉर्ड। अगर इसी को हम लोग सेंटर से होकर ड्रॉ करते हैं, यहाँ से खींचते हैं, तो ये हमारा डायमीटर बन जाता है, बट ये सेंटर से तो नहीं है, तो ये हमारा कॉर्ड हो गया। तो बड़ा circle के लिए ए बी हमारा क्या है, कॉर्ड है, और छोटा circle के लिए ए पी क्या है, रेडियस है। छोटा circle, जैसे ये हमारा एक circle है, ये हमारा क्या है, रेडियस है। तो छोटा circle के लिए देखिए, ध्यान से देखिएगा, ये छोटे circle के लिए ओपी जो है वो क्या है, रेडियस है, और बड़े circle के लिए ए बी हमारा क्या है, कॉर्ड है। तो ये कोई भी कंसेंट्रिक circles अगर होगा ना, कंसेंट्रिक circles किसको कहते हैं, जो एक साथ में दो circle रहेगा और दोनों का सेंटर सेम होगा, इसको हम लोग कंसेंट्रिक circles बोलते हैं। हिंदी में बोलेंगे सकेंद्रीय वृत्त, सकेंद्रीय वृत्त, कंसेंट्रिक circles. तो ये हमारा एक कंसेंट्रिक circles है। बड़े circles का कॉर्ड छोटे circles का रेडियस हमेशा परपेंडिकुलर होता है इस कॉर्ड पर, ये आपको याद रखना है। तो जब ये परपेंडिकुलर होगा तो ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगा, ये भी 90 डिग्री का एंगल बनाएगा, और क्या होगा, एपी जो है वो हमेशा बीपी के इक्वल होगा, ये आपको हमेशा याद रखना है। एपी जो है वो हमेशा बीपी के क्या होगा, इक्वल होगा, ये कंसेप्ट आपको याद रखना है। ओके, जब भी कंसेंट्रिक circles होगा और बड़े वाले circle में एक कॉर्ड होगा, छोटे वाले circle में एक रेडियस होगा, तो ये जो है वो हमेशा इसके इक्वल होता है, सेम होता है। ओके, चलिए अगला कंसेप्ट को हम लोग समझते हैं। अगला कंसेप्ट क्या है, चलिए ध्यान से देखिएगा। अगला कंसेप्ट है हमारा, ये हमारा एक circle है, ये हमारा क्या है, एक circle है, ये हमारा एक सेंटर है। हम लोग एक डायमीटर यहाँ पर खींच लेते हैं, ये ए बी, सॉरी इसका नाम हम लोग पी क्यू दे देते हैं, अच्छा रहेगा। पी क्यू, पी क्यू हमारा क्या है, एक डायमीटर है। पी क्यू क्या है, एक डायमीटर है। डायमीटर क्यों है, चूंकि ये सेंटर से होते हुए क्रॉस किया है। अब ये जो हमारा डायमीटर है ना, एक हो गया, एक इस डायमीटर का एक इंड ये हो गया और एक इंड ये हो गया। इंड को हिंदी में छोर बोलेंगे। ये पहला छोर है और ये दूसरा छोर है। ओके, इतना समझ में आ गया। अब जो ये पहला इंड है ना, इस पर एक हम लोग टेंजेंट खींच लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं हम लोग ए बी। ये हमारा एक क्या है, टेंजेंट है। और एक दूसरा इंड है हमारा ये, किसका इंड है ये, तो डायमीटर का इंड है। एक इंड ये है डायमीटर का और एक डायमीटर का इंड ये है। पहले इंड पे हम लोग एक टेंजेंट बना लिए, दूसरे इंड, इंड पे भी हम लोग एक टेंजेंट बना लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं सी डी। तो देखिए ये हमारा क्या था, डायमीटर था। इस डायमीटर का दो इंड था, पी और क्यू। पहले इंड में हम लोग एक बना लिए टेंजेंट, दूसरे इंड में भी बना लिए हम लोग एक टेंजेंट। तो ये देखिए ये क्या है हमारा ओपी क्या है, ध्यान से देखिए, ये ओपी जो है वो रेडियस है। ओपी क्या है हमारा, एक रेडियस है। तो रेडियस जो होता है वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है। तो ये हमारा कितना डिग्री का एंगल बनाएगा, 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। ये भी ओक्यू को ध्यान से देखिए, हमारा रेडियस है, तो रेडियस और ये सीडी जो है वो टेंजेंट है। तो रेडियस जो होता है वो टेंजेंट पे हमेशा परपेंडिकुलर होता है। तो ये हमारा कितने डिग्री का एंगल बनाएगा, 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो जब ये हमारा 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, यानी कि ये दोनों एंगल हमारा इक्वल है, चूंकि बोथ आर 90 डिग्री, यानी कि this angle is equal to this angle, यानी इस एंगल का नाम क्या है, A P O, angle A P O equal हो जाएगा एंगल ओ क्यू डी के, ओ क्यू डी के। क्यों? क्योंकि बोथ आर 90 डिग्री। जब ये दोनों जो है 90 डिग्री का है तो ये कौन सा एंगल है, क्लास 9 में आपने पढ़ा है, एक लाइन सेगमेंट के इधर का एंगल और एक ही लाइन सेगमेंट के इधर का एंगल ऑपोजिट। तो ये एंगल और ये एंगल एक लाइन के ऑपोजिट में है ये, इस एंगल को हम लोग बोलते हैं अल्टरनेटिव एंगल, हिंदी में बोलेंगे एकांतर कोण। तो जब ये हमारा एकांतर कोण बराबर है, अल्टरनेटिव एंगल बराबर है ना, तो ये जो हमारा लाइन सेगमेंट है ना वो हमारा क्या होगा, पैरेलल होगा, यानी ए बी जो है वो सी डी के पैरेलल होगा। Therefore A B parallel C D. जब भी अल्टरनेटिव एंगल इक्वल होगा तो लाइन से जो है हमारा हमेशा पैरेलल होता है, यानी ए बी जो है वो क्या होगा, सी डी के पैरेलल होगा। क्यों पैरेलल होगा? क्योंकि ये अल्टरनेटिव एंगल जो है, एकांतर कोण जो है ना वो बराबर है। बराबर क्यों है? क्योंकि बोथ आर 90 डिग्री। 90 डिग्री क्यों आया? क्योंकि रेडियस जो होता है वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होता है। ये रेडियस जो है इस टेंजेंट पे क्या है, परपेंडिकुलर, और ये रेडियस भी इस टेंजेंट पर क्या है, परपेंडिकुलर। तो ये भी 90 डिग्री बनाएगा और ये भी क्या बनाएगा, 90 डिग्री बनाएगा। ये कंसेप्ट आपको याद रखना है। अगला कंसेप्ट को हम लोग समझ देखिए अगला कंसेप्ट क्या है, ध्यान से देखिए। ये हमारा एक circle है, ये क्या है, हमारा एक circle है। अब देखिए यहाँ पर हम लोग एक्सटर्नल पॉइंट हमारा ये पी है, ये हमारा क्या है, सेंटर है, जिसका नाम हम लोग ओ दे देते हैं। अब यहाँ से एक हम लोग ड्रॉ करते हैं टेंजेंट, इसका नाम हम लोग देते हैं पी बी।
और एक टेंजेंट हम लोग ड्रॉ करते हैं इधर से, इसका नाम दे देते हैं पी बी। ये हमारा रेडियस है, ये भी हमारा रेडियस है, O A radius, O B radius. Okay, अब देखिए ये जो एंगल होगा ना और ये जो एंगल होगा, इन दोनों एंगल का जो सम होगा वो हमेशा 180 डिग्री होगा, याद रखिएगा। यानी कि ये एंगल का नाम क्या है, A P B, angle A P B, और इस एंगल का नाम क्या है, A O B, angle A O B. इन दोनों एंगल का जो सम होगा वो हमेशा क्या होगा, 180 डिग्री होगा, ये आपको याद रखना है। इन दोनों एंगल का सम क्या होगा, 180 डिग्री। इतना कंसेप्ट आपको याद रखना है, मैंने जितना कंसेप्ट आपको बताया, छह कंसेप्ट मैंने आपको बताया, और कुछ टेंजेंट क्या होता है, सेकेंट क्या होता है, रेडियस क्या होता है, कॉर्ड क्या होता है, डायमीटर क्या होता है, टेंजेंट क्या होता है, ये सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। इतना कंसेप्ट और जो मैंने आपको थ्योरम बताया, इतना अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो आपको जो circle है ना वो बिल्कुल हलवा की तरह लगेगा। अब दिमाग में बैठा लो कि circle बहुत इजी है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं अभी एक क्वेश्चन आपको बताता हूँ जो कि काफी सिंपल है और पी वाई क्यू है ये, यानी कि प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके, चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए हमारा ये क्वेश्चन है, जैसा कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जो कि कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये पी वाई क्यू का क्वेश्चन है। ओके, cbse बोर्ड में स्टैंडर्ड math में पूछा जा चुका है। देखिए हम लोग इस क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं, बहुत ही सिंपल है। मैंने आपको कंसेप्ट बता दिया, कंसेप्ट वगैरह समझ में आ गया, अगर नहीं समझ में आया तो पूरे वीडियो को फिर से देख लीजिएगा, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। अगर अच्छे से मेरा बेसिक कंसेप्ट समझ में आ गया जो मैंने आपको बताया, तो पूरा circle आपको हलवा लगेगा, मैंने आपको बता दिया। देखिए यहाँ पर from a point P, from a point P 10 centimetre away from the centre of a circle. यहाँ पर किसका बात किया है, circle का बात किया है। तो सबसे पहले हम लोग एक circle को ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमारा एक circle है, circle ड्रॉ कर लिए। एक circle में हमेशा क्या होता है, एक सेंटर होता है, बोले या ना बोले आपको कर देना है एक सेंटर। एक सेंटर हमारा ये है, ओ है। क्या बोला है, फ्रॉम ए पॉइंट पी, एक पॉइंट हम लोग यहाँ पर पी ले लेते हैं, ये हमारा एक पॉइंट पी है। 10 centimetre away from the centre, centre से कितना दूर पर है ये, 10 सेंटीमीटर। सेंटर से कितना दूर पर है ये, 10 सेंटीमीटर। वो हमारा क्या है, सेंटर है। आगे क्या बोला है देखिए यहाँ पर, ए टेंजेंट पीटी, एक टेंजेंट है जिसका नाम क्या है, पीटी। ये पीटी एक टेंजेंट बना लेते हैं हम लोग, पीटी। ये हमारा पीटी जो है वो एक टेंजेंट है, टेंजेंट ऑफ लेंथ 8 सेंटीमीटर। इस टेंजेंट का जो लेंथ है वो 8 सेंटीमीटर है। फाइंड द रेडियस, क्या आपको फाइंड करना है, ये रेडियस आपको फाइंड करना है। रेडियस कौन है हमारा, ओटी। ओटी जो है ना आपको क्या करना है, फाइंड करना है। हमारा पीटी जो है टेंजेंट वो 8 सेंटीमीटर है और हमारा जो पीक्यू है जो सेंटर से एक्सटर्नल पॉइंट और सेंटर से 10 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है। आपको क्या फाइंड आउट करना है, ओटी रेडियस। ओटी क्या है हमारा, रेडियस है। अब देखिए ये जो है ना रेडियस, ये क्या है हमारा रेडियस है और ये हमारा टेंजेंट है। रेडियस हमेशा टेंजेंट पर क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, तो ये हमारा 90 डिग्री का एंगल बनाएगा और 90 डिग्री के जस्ट ऑपोजिट में हमारा हाइपोटेनियस होता है, याद है आपको। इसको हम लोग परपेंडिकुलर बोलेंगे, ये हमारा बेस हो जाएगा। तो from Pythagoras theorem, from पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम हमारा क्या बोलता है कि H square is equal to P square plus B square, ये आपको पता है। एच, एच का मतलब हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस कौन है हमारा यहाँ पर OP, OP square equal to P मतलब परपेंडिकुलर, कौन है परपेंडिकुलर हमारा OT, OT square plus base, base कौन है हमारा, ये बेस है यानी कि PT, PT स्क्वायर। सबका वैल्यू को हम लोग पुट करते हैं। ओपी, ओपी जो है वो 10 सेंटीमीटर है, 10 का whole square equal to OT, OT जो है हमारा कुछ भी नहीं है जो कि आपको फाइंड आउट करना है, रेडियस है ये, प्लस पीटी, पीटी हमारा 8 है, 8 का होल स्क्वायर। कुछ नहीं किया, सबका वैल्यू पुट कर दिया है। 10 का square 100, O T square as it is, 8 square 64, 100 plus में 64 इधर आया माइनस 64, इधर रेस्ट बच जाएगा ओ टी स्क्वायर। अब देखिए 100 में 64 माइनस करेंगे तो 100 में 64 माइनस करेंगे तो होगा 36, इधर बचेगा आपका O T square, root under 36 is equal to O T, यानी कि स्क्वायर हटेगा तो रूट लगेगा, इतना तो पता होगा आपको, यानी स्क्वायर हटने से इधर रूट लगता है, तो O T is equal to क्या आ जाएगा 36 का रूट 6 सेंटीमीटर, ये आपका आंसर आ गया। रेडियस इज 6 सेंटीमीटर, रेडियस हमारा कितने का है, 6 सेंटीमीटर का है। तो इस तरह से पूरा जो क्वेश्चन है ना वो हम लोग तो इस वीडियो में आपको इतना ही बताऊंगा। आई होप कि आपको ये पूरा कंसेप्ट और ये क्वेश्चन अच्छे से बिल्कुल समझ में आ गया होगा। नहीं आया तो पूरे वीडियो को फिर से एक बार देखिएगा, बिना स्किप किए आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आगे मैं आपको जितना भी क्वेश्चन बाकी क्वेश्चन है सभी चैप्टर्स का वन शॉट वीडियोज में लाऊंगा, ये भी आपका वन शॉट वीडियोज है। अब जितना भी प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है वो सारा क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें मैं आपको बताऊंगा। और जितने भी लेंथी क्वेश्चन है खास करके जो स्टैंडर्ड math में पूछे जाते हैं, इतना सारा क्वेश्चन मैंने आपको बताया ना वो बेसिक और स्टैंडर्ड दोनों के लिए है। और ये क्वेश्चन जो है वो बेसिक वाले को पूछा गया है। अब अगला जो वीडियो आएगा वो बेसिक और स्टैंडर्ड दोनों के लिए आएगा। जितने भी लेंथी क्वेश्चन होते हैं और जितने भी बेसिक टाइप के क्वेश्चन होते हैं वो सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा, चाहे वो आर एस अग्रवाल का हो, एन सी का हो, आर टी का हो या फिर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हो। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।